Hello cuties, welcome back to my channel Filmy Fanfiction. और आज मैं आप सबके पास एक न्यू फैन फिक्शन लेकर आई हूँ। ये एक वन शॉट FF है, not eighteen plus. ये FF आप सब लोग देख सकते हैं क्योंकि इसमें मैं कोई वल्गर वर्ड्स या नाइट डिटेल्स एक्सप्लेन नहीं करूँगी, क्योंकि इस FF की जिसने रिक्वेस्ट किया है मुझे डाउट है कि उनकी एज बहुत कम है और उनकी रिक्वेस्ट मैं ज़रूर रखूँगी, पर <laughs> नाइट डिटेल्स के बगैर। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा न्यू वन शॉट FF। इस कहानी की शुरुआत होती है हमारे योंगी से। मेन योंगी जो कि बहुत ज़्यादा परेशान था, वो हाथों में ढेर सारे फाइल्स लेकर दौड़ते हुए कहीं जा रहा था और रास्ते में किसी से टकते में किसी से टकरा कर बेचारा बहुत बुरी तरह से गिर गया। लेकिन फिर भी सारे फाइल्स समेट कर वो उठकर जाने ही वाला था कि जिस इंसान से वो टकराया था उसने रोक लिया और वो कहता है, युंगी रिलैक्स। हमारा बेचारा युंगी जब मुड़कर देखता है तो ये उसका बॉस था। बेचारे का गला सूख गया और वो कहता है, सॉरी बॉस, मैं बस आने ही वाला था। जंगकुक कहता है, तुम थोड़ा रिलैक्स हो जाओ पहले, मैं क्या तुम्हें खा जाऊंगा जो तुम इतना डरते रहते हो। शुगा एक ऑकवर्ड सा स्माइल करता है और अपने मन में सोचता है, तुम खा नहीं जाओगे, तुम मुझे नहीं खाओगे, मेरी नौकरी खा जाओगे। युंगी सारा फाइल्स लेकर सामने आता है और कहता है, बॉस ये रहा सारा फाइल्स। लेकिन हमारा जंगकुक कहता है, अभी फाइल्स की ज़रूरत नहीं है, मेरे साथ चलो। कहा मेरी शादी की शॉपिंग में, और कहा। बेचारा युंगी अब तो बस रोने ही वाला था, इसकी शादी की तैयारियों के चक्कर में और कितने काम करने पड़ेंगे। लेकिन बेचारा चुपचाप बस फॉलो कर रहा था। दोनों गाड़ी में बैठे और एक बड़े से शॉपिंग मॉल में चले गए। जंगकुक अपने फियांसे ते को वीडियो कॉल करता है और एक एक चीज़ दिखाने लगता है क्या क्या वो खरीद रहा है। काफ़ी ज़्यादा टाइम लेकर वो चीज़ें खरीद रहा था। बेचारा युंगी अब परेशान हो गया था, क्या लड़कियों की तरह कब से शॉपिंग किए जा रहा है। वो अपने नाक मुंह सिकुड़ कर गुस्से में खुद से ही बड़बड़ कर रहा था। वो गुस्से में बस देख रहा था, ये लड़की है क्या, इतना ज़्यादा शॉपिंग तो लड़कियां भी नहीं करती। जब से इसकी शादी तय हुई है शायद इसका दिमाग ही ख़राब हो गया। युंगी ये सब अपने मन में कह रहा था क्योंकि सामने से कहने की उसकी हिम्मत नहीं। जंगकुक कॉल कट करता है और एक बार मुड़कर शुगा की ओर देखता है और हल्का सा स्माइल करता है क्योंकि उसे समझ में आ रहा है हमारा शुगा उसे बिना साबुन के धोए जा रहा होगा अपने दिमाग में। ये सोचकर जंगकुक एक हल्का सा स्माइल करता है और कहता है, शुगा तुम्हारी शादी का पूरा शॉपिंग मैं स्पॉन्सर करूँगा। शुगा जो अपने मन में इतना कुछ सोच ही रहा था वो ज़ोर से चिल्लाकर कहता है, कभी नहीं, अगर शॉपिंग करना पड़ेगा तो मैं शादी ही नहीं करूँगा। अगर कभी शादी कर लिया तो भाग के कर लूँगा ताकि कोई खर्चा ना हो।
जंकुक हल्का सा डेविल स्माइल करता है और कहता है तुम अभी शॉपिंग कर सकते हो मेरे पैसों से, लेकिन हमारा शुगा कहता है कोई ज़रूरत नहीं, अगर पहले पता होता कि शादी में इतना कुछ होता है तो अपने माँ बाप को भी मैं मना कर देता। शॉपकीपर और जंकुक दोनों ही हंस रहे थे। शॉपकीपर कहता है क्या आप अपनी मम्मी पापा की शादी में होते उस वक्त? हमारा शुगा हंसते हुए कहता है नहीं, इसीलिए तो नहीं कह पाया, अगर मैं उस वक्त होता तो ज़रूर मना कर देता। आसपास सब लोग हंस रहे थे। हमारा जंकुक फिर से शॉपिंग पे लग गया। वो इतनी सारी चीज़ें खरीद रहा था और बेचारे शुगा का दिमाग ख़राब हो रहा था। कब से इतने सारे बैग्स लेकर वो खड़ा है। जंकुक कहता है तुम बैठते क्यों नहीं? शुगा कहता है अभी बैठ गया तो उठने के लायक नहीं रहूँगा। हाथ पाँव कमर सब एक साथ अकड़ गया है। जंकुक एक डेविल स्माइल करके कहता है जाओ जाकर सारी चीज़ें कार में रखकर फिर फिर से आओ, तब तक तुम्हारी कमर भी सीधी हो जाएगी। हमारा शुगा मन में जंकुक को ढेर सारी गालियाँ देते हुए जा रहा था। जब से इसका असिस्टेंट बना हूँ ज़िंदगी जहन्नुम बन गई है मेरी, ये मरता क्यों नहीं? शुगा एक सेकंड के लिए भी रुका नहीं था। मन में ढेर सारी गालियाँ देते हुए सारी चीज़ें रखकर फिर से वह आया और हमारा जंकुक तब तक ढेर सारी चीज़ें खरीद चुका था। जब तक हमारा शुगा सारी चीज़ें रखकर आया, जंकुक और भी ढेर सारी चीज़ें खरीद चुका था। वो सब भी शुगा को ही उठाना पड़ा। जंकुक फिर से अपने फियांसे ते को कॉल करता है और कहता है बेबी तुम्हें और क्या क्या चाहिए? ते कहता है तुम अब रुकते क्यों नहीं, इतना शॉपिंग तो मैं भी नहीं करता। लेकिन जंकुक हमारा हमारा जंकुक एक स्माइल करके कहता है बेबी मैं तुम्हारे लिए चांद तारे भी खरीद सकता हूँ। पीछे से शुगा कहता है हाँ हाँ लपेट लो लपेट लो, ये बहुत लंबी लंबी फेंकता है। ते स्माइल करके कहता है सच सच बताओ तुम दोनों दोस्त हो ना? हमारा शुगा मन में कहता है बिल्कुल नहीं, इस डेविल का मैं दोस्त तो क्या दुश्मन भी नहीं बनना चाहता। लेकिन जंकुक स्माइल करके कहता है दोस्त नहीं, शायद मैं इसका साला हूँ, तभी मुझ पर इतना भड़कता रहता है। अरे सर मैं आप पर कभी भड़क सकता हूँ क्या, मुझे अपनी नौकरी बहुत प्यारी है। जंकुक कहता है बहुत हो गया तेल लगाना, अब अपना काम करो। हमारा शुगा गुस्से में तिल मिलाते हुए फिर से गाड़ी की तरफ जाता है और बाकी सारी चीज़ें भी डिक्की में रखता है, जो कि बहुत ज़्यादा भर गया था तो सामने की सीट्स में भी रखना पड़ता है। सिक्सटी से भी ज़्यादा बैग्स हो चुका था। बेचारा शुगा परेशान हो गया, पूरा दिन चला गया शॉपिंग में और जंकुक अभी भी बिल्कुल एनर्जी से भरा हुआ है। बेचारा शुगा तो एकदम टेढ़ा हो गया था शॉपिंग झेलते झेलते।
जंकुक अभी भी वीडियो कॉल पर तेज से रोमांटिक बातें कर रहा था और शुगा के दिमाग में आग सा जल रहा था, उसे गुस्सा आ रहा था। शुगा तो बेचारा अनरोमांटिक है, उससे कहाँ इतनी लबी डबी बाबू सोना वाली बातें हजम होने वाली हैं। जंकुक के घर पहुंचने के बाद जंकुक अभी भी वीडियो कॉल पे बात करते हुए अपने कमरे में जा रहा था। अचानक से ही वो किसी से टकरा गया और कहने लगा, कौन है यार? जिमिन कहता है, भाई मैं हूँ। लेकिन हमारा जंकुक जिमिन को सॉरी कहने के बजाय ते को कहता है, सॉरी बाबू, वो मैं अपने भाई से टकरा गया था, इसीलिए बात करने में लेट हो गई। जिमिन गुस्से में कहता है, तुझे मुझे सॉरी कहना चाहिए था भाई। जंकुक कहता है, बाद में कह दूंगा। कहकर वो फिर से ते के साथ बाबू सोना वाली बातें करते हुए अपने कमरे में चला गया। और इतने सारे शॉपिंग बैग्स के देखकर हमारा जिमिन कहता है, शुगा शुगा बताओ ज़रा उसने मेरे लिए क्या क्या खरीदा? हमारा शुगा कहता है, एक भी चीज़ नहीं, यहाँ पर सिर्फ आपकी मम्मी और ते सर की चीज़ें हैं, आपके लिए कुछ भी नहीं है। कहकर शुगा सारी सामान रखवा देता है और बाहर जाने लगता है। लेकिन जिमिन शुगा का हाथ पकड़ लेता है और कहता है, तुम पहले खाना खाकर जाओ। हमारा शुगा कहता है कि उसे भूख नहीं है। कहकर वो अपने घर जाने ही वाला था कि जंकुक की आवाज़ आती है, शुगा मेरे साथ डिनर करके जाना। शुगा बेचारा पड़ गया मुसीबत में, वो तो बस जिमिन से छुटकारा पाना चाह रहा था, क्योंकि जिमिन उसे बहुत तंग करता है। हमारा शुगा अपनी नाक से कुड़कर कहता है, ये दोनों भाई मुझ-, बस मुझे परेशान करने के लिए ही पैदा हुए हैं। हम्म। शुगा ना चाहते हुए भी वहाँ पर सबके साथ डिनर में बैठता है और जिमिन बार बार शुगा के बाउल में ढेर सारी चीज़ें दिए जा रहा था। वो कभी मीट दे रहा था, कभी सैलेड दे रहा था। शुगा कह रहा था, बस बस मुझे इतना नहीं चाहिए। लेकिन जिमिन कहाँ सुनने वाला था। वो बैठकर खुद सर्व कर करके शुगा खुद काफ़ी सारी चीज़ें खिला देता है। शुगा तो नाराज़ हो रहा था, लेकिन जिमिन खुश हो रहा था। मिस्टर और मिसेस जियन को तो सब कुछ समझ में आ गया कि जिमिन क्यों शुगा का इतना ख्याल रखता है। जंकुक भी जानता था, लेकिन शुगा तो बेचारा अनरोमांटिक है, उसे कहाँ इतना कुछ समझ आएगा। जंकुक अपने पेरेंट्स से कहता है, मम्मा आप लोगों ने जो जो लिस्ट दिया था मैं उसके हिसाब से सारी चीज़ें लेकर आया हूँ, क्या कुछ और लाना है? तभी हमारा जिमिन मुंह बिगाड़ते हुए कहता है, हाँ जितनी भी सामान की लिस्ट बनाई है ना वो दोबारा बना कर लाओ, उसमें गलती से भी अपने भाई के लिए कुछ मत लिख लेना, उससे तो अपराध हो जाएगा। एक लौते छोटे भाई के लिए एक भी सामान नहीं, सीरियसली भाई।
जंकुक अजीब सा मुंह बनाते हुए कहता है, तुझे किसने कहा कि मैं तेरे लिए कुछ नहीं लाया हूँ? कितने सारे शॉपिंग बैग्स हैं ना तेरे नाम का, देखा नहीं तूने? हमारा जिमिन हल्का गुस्सा होकर शुगा की ओर देखता है और शुगा को खांसी आने लगती है क्योंकि उसने जिमिन को चिढ़ाने के लिए कहा था कि उसके लिए कुछ भी नहीं लाया गया। जंकुक जल्दी से शुगा को पानी देता है और वो पानी पी लेता है। दो साल पहले शुगा ने जंकुक की कंपनी ज्वाइन की थी और जब से जिमिन ने पहली बार शुगा को देखा है तब से ही उसे प्यार हो गया, लेकिन शुगा तो कुछ समझता ही नहीं। शुगा का बर्ताव और ऑनेस्टी देखकर जंकुक भी उसे अपना दोस्त मानने लग गया था। जंकुक भी उसे अपना दोस्त मानने लग गया था, लेकिन शुगा सिर्फ इरिटेट होने लग गया था, पर दोस्त वो भी मानता है। शुगा भी जंकुक को दोस्त मानता है, लेकिन वो इरिटेट बहुत जल्दी हो जाता है और शायद जंकुक की हर एक हरकत पे ही उसे गुस्सा आने लगता है, खासकर जिमिन की वजह से। लव बर्ड से हमारे ते और जंकुक कॉलेज के लव बर्ड से, उन दोनों की प्रेम कहानी तो कॉलेज में ही काफ़ी फेमस थी। दोनों ही कुछ ज़्यादा ही बाबू सोना जादू टोना करते रहते हैं और इन बातों से जिमिन बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होता है। वो भी शुगा के साथ बिल्कुल ऐसे बात करना चाहता था, लेकिन शुगा बाबू सोना सुनकर ही इतना इरिटेट हो जाता है कि आगे कुछ कहने के लिए रुकता ही नहीं, फ़ौरन चला जाता है। देखते ही देखते हमारे जंकुक की शादी का दिन भी आ गया। हमारा ते ब्राइड बनकर बिल्कुल रेडी था। उसने वाइट कलर का सूट पहना था और ब्राइडल वेल भी पहनकर खड़ा था। हमारा जंकुक ब्लैक कलर का सूट पहनकर खड़ा था और काफ़ी वेल अरेंज्ड वेडिंग था। सब लोग बहुत ही ज़्यादा खुश थे हमारे ते और जंकुक के लिए। शुगा भी खुश था कि फाइनली अब उसे शॉपिंग के पीछे अपना दिमाग ख़राब नहीं करना पड़ेगा। अब से जंकुक जहाँ भी जाएगा अपने पार्टनर को साथ लेकर जाएगा तो हमारा शुगा बच जाएगा। लेकिन पीछे से जिमिन उसके पास आता है और कहता है, अच्छा हुआ ना भाई की शादी हो गई, अब वो अपने पार्टनर के साथ शॉपिंग पे जाएगा और तुम मेरे साथ, अच्छा रहेगा ना? हमारा शुगा कहता है, कभी नहीं। जिमिन थोड़ा सा अपसेट होकर वहाँ से चला गया। शुगा को अब थोड़ा बुरा लगा, उसे जिमिन के साथ इतना रूड भी नहीं होना चाहिए था। वो जिमिन के पीछे पीछे जाता है। वो फट से तो सॉरी बोलना चाहता था, लेकिन उसके मुंह से सॉरी निकल ही नहीं रहा था। गुस्सा करना होता तो बहुत जल्दी कर लेता है, लेकिन माफ़ी मांगने की बारी आई तो मुंह ही नहीं खोल रहा। जिमिना कहता है, अगर तुम्हें कुछ नहीं कहना तो जा सकते हो। अब फाइनली हमारा शुगा सॉरी कहता है और जिमिन भी फ़ौरन ही उसे माफ़ कर देता है और उसे हक करने की कोशिश करता है, लेकिन शुगा उसे हटाने की कोशिश कर रहा था। शुगा जितना हटने की कोशिश करता है, जिमिन उतना ही टाइटली पकड़ने की कोशिश करता है और इन दोनों का ये स्वीट मोमेंट यहीं पर पॉज रहता है। अब हम चलते हैं हमारे Taekook के पास। हमारे ते और कुक शादी के बाद सबसे हंस हंस कर बातें कर रहे थे और फाइनली वो दोनों अपना वेडिंग नाइट सेलिब्रेट करने चले गए और अगले ही दिन सुबह सुबह हमारा शुगा फिर से जंगकुक के पास आया ढेर सारी फाइल्स लेकर। लेकिन जंगकुक कहता है आज के सारे मीटिंग्स कैंसिल कर दो। क्यों सर? कहा ना कर दो? हमारा शुगा फ़ौरन ही फ़ोन उठाता है और सारे मीटिंग्स कैंसिल करने के लिए कहता है। और फिर जंगकुक कहता है आज तुम और जिमिन पूरा दिन एक साथ घूमोगे बस और एंजॉय करोगे। जिमिन खुश होकर फिर से शुगा को हग करने की कोशिश करता है, लेकिन शुगा उसे हटाकर कहता है क्यों? जंगकुक अब इरिटेट होकर कहता है क्योंकि मुझे किसी का मर्डर करने जाना है। हमारा जंगकुक शुगा को अनरोमांटिक इडियट कहकर वहाँ से जाने लगता है बेचारे शुगा को। और तब हमारे बेचारे शुगा को समझ में आया कि जंगकुक उसे क्या कह रहा था। वो जिमिन के साथ डेट पर जाने के लिए कह रहा था। जिमिन हल्का गुस्से वाले नज़र से शुगा की ओर देख रहा था। शुगा कहता है आज ही जाना पड़ेगा क्या? जिमिन फिर एक स्माइल करता है और कहता है जाओगे तुम? शुगा बहुत मुश्किल से स्माइल करता है और कहता है हम्म जाऊंगा। अगले सीन में हम देखते हैं हमारे ते और कुक अपनी वेडिंग के बाद पहली डेट पर आए थे। हमारा जंगकुक ते के लिए अपना फेमस सेवन सॉन्ग गा रहा था और दूसरी ओर शुगा और जिमिन डेट पर भी लड़ाई कर रहे थे। लड़ते लड़ते अचानक से ही जिमिन ने शुगा को किस कर दिया। पहले तो हमारा शुगा शॉक्ड था, लेकिन उसके बाद वो भी एंजॉय करने लगा। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी क्यूट सी शॉर्ट सी Taekook लव स्टोरी। अगर आप सबको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर देना, ओके? और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो मिलते हैं एक और फैन फिक्शन के साथ, तब तक के लिए तो मिलते हैं एक और फैन फिक्शन में, तब तक के लिए bye bye cuties, bye bye bye.